तो बहुत सारे वेक्ति का ये comment रहता था जो sir अपना swift code आप अगर facebook creator है या youtube creator है और आप facebook या youtube से जब आप payment लेना चाहिएगा payout setting करिएगा तो वहाँ पे आपको swift code देना पड़ता अपने bank का swift code जो कि बहुत सारे bank account वाले को पता ही नहीं है और या आपको bank का चकर लगाना पर सकता है तो आपको यहां पे हम genuine तरीका बता रहे हैं जो किस तरीका से आप क्या कर सकते हैं swift code ले सकते हैं किसी bank का कहीं का भी जैसे यहां पे हम screen recording side में आपको लगाते हैं और आप देखिएगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप वीडियो का अभी तक लाइक लाइक कर देजीगा और इसे information पाने के लिए चैनल को subscribe बेकन और कर लीजीगा यहां पे आप लोगो साइड में screen recording दिखाता होगा जो कि सबसे पहले आपको क्या करना यहां पे आपने mobile में Google Chrome browser पे आपको जाना है ठीक है इस Google Chrome browser पे आप क्या करना है select करना उसके बाद यहां पे आपको search करना है ठीक है आप जिस भी bank कर लेना चाहते हो उस bank का नाम और उस branch का नाम आपको search करना है जैसे यहां पे हम search करते हैं पंजाव नेशन बैंक PNB बहरी दरभंगा शुप्ट कोल ठीक है इस तरह से आपको भी लिखना है अपने district का ना आपको यहां पे सारा bio data खोल जाएगा देखिए शुप्ट कोड यहां पे दिया हुआ है पंजाब नेशन बैंका PUNBINBB ITR ठीक है इस तरह से दिया हुआ है टावर चोक दरभंगा इस तरह से और bank का नाम यह सार चीज़ यहां पे दिया हुआ है इस तरीका से आपको क्या कर कर सकते हैं बांकि आप लोग को अभी जो नेक्स्ट वीडियो आने वाला Facebook से जो आपको payment लेना है तो वह setup कैसे करे ठीक है आपको payout कैसे setup करना है वह चीज़ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को हम सिखाने वाले हैं सब सिक्षन जो हता है setting वह कैसे करना उस YouTube सेटर कोई भी information चाहिए आप लोग नीचे comment box में पुछ सकते हैं या Instagram का link नीचे डिप्सेन में डाला हूँ आप वहां से आप हमें Instagram पे message करके आप पुछ सकते हैं ठीक है तो चलिए हम लोग मिलते हैं फिर next वीडियो में तब तक के लिए जैह जैव